सिर्फ वो सिफ quality lovers के लिए ये वीडियो होने वाली है क्योंकि जो लोग ultimate quality चाहते है वो लोग इस वीडियो को जरूर देखें क्योंकि वाई इस वीडियो में जितने यू डोग्स बीड होने वाली है वो सभी के सभी बहुत शांदार quality के और सम्कौलेडिक है तो अगर आप ल प्रेंच मश्टिफ काफी एच्छे फैमिली प्लैस गार्डोक्स होते हैं और यह काफी मस्कुलर भी होते हैं और यह एक ही कोट कलर में पाये जाते हैं जो हमोग नी जो कि आप लोगे सामने ये थोड़ा सा डार्क और थोड़ा सा लाइट भी हो सकता है तो फुल ओफ रिं प्राइस के हो चुके हैं और प्रैसिंग की बात करें तो मेल का जो प्राइस है वह है 29,000 पीस 29,000 पे और फीमेल का जो प्राइस है वह है 26,000 पीस यानि 26,000 पे और जब पावरफुल डोग बीड के साथ आप लोग को ऐसी कोड़ी मिले ना वह भी रोड प्रेदर के अंदर तो बाइस मजा ही अलाग है जो देखेंगे ना पपीस को देखते रहे जाएंगे क्यूकि बाइस की कौड़ी देखे अल्टीमेट कौड़ी के पपीस हैं जैसे कि आप लोग इंपोर्ट लाइन के देखते हो ना पपीस डिटो वैसे ही हैं और पपीस का प्राइस पे आप काफी पसंद आने वाला है वैसे पपीस काफी डार्क कलर में काफी हैवी बोन है और बिल्कुल पंच फेस में है तो रोट वेलर एक काफी सोलेड डोग बीड है जो बहुत पावरफुल होते हैं और स्कूर्टी के लिए सबसे बैस्ट बाने जाते हैं आप लोग को इसली य यहांगे जिन लोग को स्कूर्टी की नीड होती है और यहां पर वायर डैली मल्स का खत्रा होता है वहां पर तो यह डोग बीड परफेक्ट रहने वाली है तो फिलाल जो आप वोग स्कीन पर देख रहे ना यह पपीस दोनों के दोनों मेल है एंड इनका प्राइस दना वह इसकी एज के बारे इंबात करें तो 35 डेस की हो चुके और प्राइस जोना वह बिल्कुल मेल को पीस से हाफ है जो है 15,000 पीस यानि सिर्फ 15,000 रुपे एंड गाइस अगर आप लोग को ऐसी कोलिडी में जर्माइन शेफर चीर वह भी प्योर ब्लैक कलर में तो फीमेल देख होते हैं और जो ब्लैक जर्माइन शेफर्ड होते हैं वह दिखने में भी काफी अलगी लगते हैं और इसकी ज़्यादा डिमांड करते हैं तो वह काफी यूनिक सा लगेगा हाँ अगर इनके पेरेंट्स के बारे इंबात करें तो यह देखेगा इस यह आप लोग देख रह लोगी जो है European Doberman जहां आप लोग को American Doberman तो दिख जाते हैं लेकिन European आजकल भाई किसी के पास है नहीं लेकिन तुम्हारा भाई ना तुम लोग के लिए सभी डॉक्स बिट काफी आसानी से अरेंज करा देता है यहां पर आप लोग को यह पास से मिल जाएंगे अपी रि प्रइज के बारें बात करें तो यह 37 डेस के हो चुके हैं और इनका प्राइस देना वह मेल का है 25,000 पीज पचीज जार पे एंड फीमेल का 20,000 पीज यानि 20,000 पे भाई देखो फिलाल के इसाफ से तो प्राइस सच में बहुत कम है नेक्ट बात करते हैं पिट बारे में दो आप लोग चानते हैं कि पिट बूल कितने जवर्दस डोक्स होते हैं काफी एनलेटिक होते हैं तोड़े अग्रेसिव भी अगर आप लोग ने ऐसे से टेंड नहीं करते तो आसपास हो चुके हैं और यह सभी डोग स्बीड आप लोग को एक ही लोकेशन से मिल जाएगी जो है दिली एंसिया से डायक ट्रागर भी ले सकते हैं तो पूरे आल ओव इंडिया में मिल जाएगी आप लोग को सिर्फ एडवांस डिलिवरी का पे करना है बाकि आप लोग बा आप भाई